फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डायमेंशंस के बारे में, डायमेंशनल एनालिसिस के बारे में, उसकी एप्लीकेशन यूजेस के बारे में। ये क्या होता है डायमेंशन। अब देखिए, डायमेंशंस का नाम जब हमारे सामने आता है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आ जाती हैं डायरेक्शंस। एक एक्स डायरेक्शन, एक वाई डायरेक्शन, एक जेड डायरेक्शन। थ्री डी में हो गया, तीन डायमेंशंस हो गई। लेकिन देखिए, ये एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है। एक्चुअली हमारे फिजिकल वर्ल्ड में कितनी डायमेंशंस होती हैं? देखिए, हमारे फिजिकल वर्ल्ड में कुल सेवन डायमेंशंस होती हैं। जी हाँ, कौन सी होती हैं वो सेवन डायमेंशंस? हमें पता है कि हमारे फिजिक्स के अंदर सात यानी कि सेवन बेस क्वांटिटीज होती हैं और ये सात बेस क्वांटिटीज ही सात डायमेंशंस होती हैं। इसमें पहली होती है लेंथ, दूसरी मास, तीसरी टाइम, चौथी इलेक्ट्रिक करंट, पांचवी थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर, छठवीं ल्यूमिनियस इंटेंसिटी और सातवीं अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। अब देखिए, हमारा पूरा फिजिकल वर्ल्ड और पूरा फिजिकल यूनिवर्स जो है वो फिजिकल क्वांटिटीज से मिलकर के बना हुआ है। फिजिकल क्वांटिटीज क्या-क्या होती हैं? कई तरीके की होती हैं। ये सात तो मैंने बेस बता दी, इसके अलावा इनसे मिलकर के भी कई सारी फिजिकल क्वांटिटीज बनती हैं। ठीक है, तो हम लोग कहते हैं कि जो फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं वो बनी हैं बेस क्वांटिटीज़ की मदद से। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे वेलोसिटी बनानी है तो मुझे लेंथ चाहिए यानी कि डिस्टेंस चाहिए और टाइम चाहिए, जिससे मुझे पता सक-, चल सके कि कितने टाइम के अंदर कितना डिस्टेंस या फिर लेंथ जो है वो तय किया गया, कवर किया गया, जिससे मैं वेलोसिटी निकाल सकूं। इसी तरीके से अगर मुझे एक्सेलरेशन चाहिए तो पहले मुझे वेलोसिटी और टाइम करना पड़ेगा और वेलोसिटी के लिए वापस लेंथ और टाइम करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसका मतलब सब कुछ जो घूम फिर के बना हुआ है वो सब कुछ बेस क्वांटिटीज़ की मदद से बना हुआ है। और बेस क्वांटिटी क्या होती है? डायमेंशंस होती हैं, हम लोग जानते हैं। तो इसका मतलब हम लोग कह सकते हैं कि पूरा जो नेचर है, ठीक है, मतलब नेचर की जितनी भी फिजिकल क्वांटिटीज़ है वो इन डायमेंशंस की वजह से ही डिफाइंड है और डिस्क्राइब्ड है। कैसे? देखिए, इसका एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग। जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक फिजिकल क्वांटिटी है कुछ इस शेप के अंदर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। अब ऑब्वियस सी बात है कि इसका कुछ ना कुछ मास होगा इस फिजिकल क्वांटिटी का और कुछ ना कुछ लेंथ होगी। ठीक है, तो ये सेवन डायमेंशंस है। तो हम लोग लिख सकते हैं सबसे पहले कि कुछ ना कुछ मास होगा एम, कुछ ना कुछ लेंथ होगी एल, और अगर ये फिजिकल क्वांटिटी मोशन के अंदर है तो हमें पता है कि जो मोशन है वो बगैर टाइम के तो हो ही नहीं सकता। ठीक है, टाइम से ही तो हमें पता चलता है, टाइम के रिस्पेक्ट में तो हम लोग देखते हैं, तो इसका कुछ ना कुछ टाइम होना चाहिए टी। ठीक है, तो हम लोग कहते हैं कि ये एक रेक्टेंगल है, हमें रेक्टेंगल नजर आ रहा है, तो इसकी लेंथ अलग होगी और इसकी जो बी है वो अलग होगी, विड्थ अलग ही होगी। ठीक है, तो मास तो एक है, ये बात समझ में आती है, लेंथ दो है। ठीक है, तो लेंथ से लेंथ को मल्टीप्लाई किया तो एल टू, और अगर ये मोशन में है तो टी का मान जो है हम लोग एक रख सकते हैं, और अगर ये मोशन में नहीं है तो टी ज़ीरो है, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि M one L two T zero, और इसको हम लोगों ने लिख दिया ब्रैकेट के अंदर। तो इससे हमें पता चला कि मास एक डायमेंशन के अंदर है और लेंथ दो डायमेंशन के अंदर है। साफ साफ दिख रहा है, ऑब्वियस सी बात है, दो डायमेंशन के अंदर ही है लेंथ, एक इस डायरेक्शन में जा रही है, एक इस डायरेक्शन के अंदर, ठीक है। तो इसका मतलब इन बेस डायमेंशंस ने हमें ये बताया कि इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस कैसा होगा, ऐसा होगा, रेक्टेंगुलर में नजर आ रहा है। तो यहाँ पर इसका जो डेफिनेशन है हम लोग दे सकते हैं कि the dimension of a physical quantity are the powers और exponents to which the base quantities are raised to represent that quantity. कहने का मतलब ये है कि ये जो पावर्स आपको नजर आ रही हैं, एम की पावर एक है, आपके एल की पावर दो है और टी की पावर ज़ीरो है, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा है कि एक डायमेंशन में तो इसका मास होगा, दो डायमेंशन में इसकी लेंथ होगी, ठीक है। और अगर ये मोशन में है तो टी का वैल्यू कुछ होगा, लेकिन अगर ये बिल्कुल स्टेशनरी पड़ा है तो टी की वैल्यू उसके लिए ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब जो टी है उसका, उसका कोई डायमेंशन नहीं है इसके अंदर। तो इस तरीके से ये जो एक्सपोनेंट, ये जो पावर्स हैं, हम हमें बताती हैं कि इस फिजिकल क्वांटिटीज की क्या डायमेंशन हो सकती हैं। और ये जो आपको ब्रैकेट नजर आ रहे हैं, ये बड़े वाले स्क्वायर ब्रैकेट, इनका मतलब ये है कि हम लोग एम एल टी पे फोकस नहीं कर रहे, हम लोग फोकस कर रहे हैं इनकी पावर्स के ऊपर, क्योंकि इनकी पावर्स ही हमें बता सकती हैं कि कितना मतलब डायमेंशन है। मतलब एम जो है वो एक डायमेंशन के अंदर जा रहा है, एल जो है वो दो डायमेंशन के अंदर जा रहा है। इसका और एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे लेंथ को लेकर के लेता हूँ। अगर मान लीजिए कि मेरे पास यहाँ से लेके यहाँ तक एक लाइन खींची हुई है, ठीक है, साफ-साफ नजर आ रहा है कि ये एक डायरेक्शन के अंदर जा रही है, तो इसकी जो डायमेंशन होगी वो क्या होगी, सिर्फ एल होगी, ठीक है, ये बात समझ में आती है। ऐसे ही अगर मान लीजिए कि मैं पूरा एक रेक्टेंगल ले लेता हूँ, तो अब रेक्टेंगल के अंदर दो मेरे पास लेंथ है, एक ये वाली एक ये वाली। एल से एल को मल्टीप्लाई करूंगा तो एल की पावर टू आ जाएगी, और ये पावर ही मुझे बता रही है कि एक ऐसा फिजिकल क्वांटिटी है, एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जो दो डायमेंशंस के अंदर है, और उन दो डायमेंशंस की वजह से मैं पूरी फिजिकल क्वांटिटी की पूरी आकृति यानी कि उसका जो चित्र होगा, यानी कि उसका जो डायग्राम होगा वो बना सकता हूँ कि ऐसी दिखती होगी ये, ठीक है। इसी तरीके से स्क्वायर है, हालांकि स्क्वायर के अंदर जो साइड्स होती हैं वो बराबर होती हैं, लेकिन दो डायमेंशन है, यहाँ पे बात डायमेंशन की हो रही है, लेंथ की नहीं हो रही है, दो अलग-अलग लेंथ की बात नहीं हो रही है, दो अलग-अलग डायरेक्शन में जो लेंथ जा रही है उसकी बात हो रही है, यानी कि डायरेक्शन की बात हो रही है, लेंथ की नहीं, ठीक है। तो इसलिए हम लोग देखते हैं कि जो एरिया ऑफ स्क्वायर है वो साइड स्क्वायर होता है, ठीक है, उसके साइड का स्क्वायर कर दो, तो जो स्क्वायर जब आप लोग बनाओगे तो भी दो डायमेंशन में लेंथ जा रही है, तो वहां पर भी एल इंटू एल करना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर मैं एक क्यूब बना दूं, ठीक है, क्यूब कुछ इस तरीके से बना हुआ है। अब मुझे पता है कि क्यूब के अंदर इसकी कुछ लेंथ होगी, इसकी कुछ हाइट भी होगी और इसकी कुछ विड्थ होगी, मतलब तीनों को मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पर तीन डायमेंशंस में, तीन डायरेक्शंस के अंदर जो है लेंथ जा रही है, तो यहाँ पे L multiply by L multiply by L, तो हमारे पास आएगी पावर एल थ्री। इसी के अंदर हम लोग एक एग्जांपल और लेते हैं जिससे हमें और क्लियर होगा फंडा। फोर्स, फोर्स एक फिजिकल क्वांटिटी है, ऑब्वियस सी बात है, डिराइव है, ठीक है। इसको बनाने के लिए कुछ बेस क्वांटिटीज की जरूरत पड़ती है। हमें पता है कि जब भी किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर आप लोग फोर्स लगाओगे तो उसका फॉर्मूला न्यूटन सेकंड लॉ से निकलता है, मास मल्टीप्लाई बाय एक्सेलरेशन। यानी कि अगर किसी मास का कोई ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है तो उसके ऊपर आप फोर्स लगाओगे तो उस मास के अंदर एक्सेलरेशन आएगा, वो अपनी जगह से डिस्प्लेस हो जाएगा, आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो F is equals to में एम मल्टीप्लाई बाय ए। अब मास तो मास होता है, ऑब्वियस सी बात है, मास जो है वो एक बेस क्वांटिटी है, तो वो एक बेस डायमेंशन भी हो गई, तो एम को तो एम रहने दिया। एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन कैसे बनता है? एक्सेलरेशन है कि वेलोसिटी के अंदर आया हुआ चेंज, तो हम लोग लिखते हैं वेलोसिटी अपॉन में टाइम। और वेलोसिटी क्या है? डिस्टेंस या फिर लेंथ के अंदर आया हुआ चेंज, ठीक है। तो लेंथ अपॉन में टाइम लिखते हैं। अब यहाँ पे दो टाइम है जो मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। तो इसको सॉल्व करके लिखोगे तो m multiply by L upon में टी की पावर टू, ठीक है। और हम लोग इसको सिंपल में लिखेंगे, जो टी है ये ऊपर आ जाएगा, तो m multiply by L multiply by T की पावर माइनस टू। अब ज़रा गौर से समझने की कोशिश कीजिए कि एक ऑब्जेक्ट है, उसका जो मास है वो एक डायमेंशन के अंदर जा रहा है, क्योंकि हमें पता है कि जो m है उसकी जो पावर है वो एक है ना, ठीक है। इसी तरीके से उसकी जो लेंथ है वो भी एक है, यानी कि वन डी में है, यानी कि एक ऑब्जेक्ट है उसका मास एक डायमेंशन में जा रहा है, वो एक लेंथ में, मतलब एक डायमेंशन लेंथ में आगे बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन उसके अंदर जो टाइम है वो टू डी में है, दो बार चेंज हो रहा है ना भाई। एक बार क्या होता है, हम उसके अंदर वेलोसिटी क्रिएट करते हैं, मतलब एक वेलोसिटी आती है नॉर्मल वेलोसिटी, और एक बार एक्सेलरेशन क्रिएट हो रहा है, ठीक है। तो यानी कि जो मास है वो वन डायमेंशन में है, लेंथ है वो वन डायमेंशन में है, लेकिन जो टाइम है वो टू डायमेंशन के अंदर है, ठीक है। तो इससे हमें पता चलता है कि जो फोर्स है ना वो वेलोसिटी को चेंज कर सकता है एक्सेलरेशन के अंदर। भाई एक नॉर्मल यूनिफॉर्म वेलोसिटी से कोई चीज़ आगे बढ़ रही है, तो अगर मैं चाहता हूं कि ये और तेज हो, मतलब इसकी वेलोसिटी बढ़े, तो उसके लिए मुझे इसके अंदर एक्सेलरेशन लाना पड़ेगा, और एक्सेलरेशन लाने के लिए मुझे इसके ऊपर ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो फोर्स में जो टाइम होता है वो टू डी में होता है, याद रखना। तो इस तरीके से एक फिजिकल क्वांटिटी फोर्स का डायमेंशन हमें समझ में आया कि नहीं आया? आप इसको फील करके देखिए कि डायमेंशन होता क्या है। तो इस फॉर्मूला को मैं लिख दूंगा M L T minus two का पूरा ब्रैकेट लिख दूंगा, और इसको आप लोग कहोगे dimensionalformula of force.
ठीक है, याद रखना ये है dimensionalformula ऑफ फोर्स। इसी तरीके से अगर F इज इक्वल्स टू में M L T minus two रखोगे तो ये dimensionalequation बन जाएगी। दोनों की बात एक ही है, दोनों में हम लोग ये अलग से फॉर्मूला लिखा हुआ है और F इज इक्वल्स टू में लिख दिया तो ये इसकी इक्वेशन निकल के आ जाती है। तो इस तरीके से बनते हैं dimensional formulas। आई होप आपको समझ में आए होंगे। ठीक है, अब इसका एक अगर एक एग्जांपल और मैं ले लूं कि हमने काइनेटिक एनर्जी का तो फॉर्मूला पढ़ा ही होगा। ठीक है, तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, E is equals to one by two M V square. ठीक है, अब मैं चाहता हूं कि मैं एनर्जी का क्या निकालूं, dimensionalformula निकालूं, तो निकाल सकते हैं आप लोग इजीली। ये जो वन बाई टू है ये एक न्यूमेरिक नंबर है, एक न्यूमेरिकल है, मतलब न्यूमेरिक नंबर है, तो इसका तो कोई डायमेंशन नहीं होगा, ऑब्वियस सी बात है, एक नंबर है ये तो, लेकिन एम का होगा और वी का होगा। तो एम का तो एम रहेगा और वी का हम लोग जानते हैं क्या होता है, एल अपॉन में टी, यानी कि लेंथ का टाइम के साथ साथ आया हुआ चेंज। ठीक है, उसका स्क्वायर है, गौर से देखिए वी का स्क्वायर है। ठीक है, तो यहाँ पर एल का भी स्क्वायर होगा और टी का भी स्क्वायर होगा, तो एम एल स्क्वायर अपॉन में टी स्क्वायर या फिर टी की पावर टू, और ये जो टी है ये ऊपर आ जाएगा, तो एम एल की पावर टू, टी की पावर माइनस टू। अब इस फॉर्मूले को जरा गौर से देखिए कि इसके अंदर एम जो है वो तो मास बता रहा है, मतलब एक ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर कुछ मास है। एल टू बता रहा है यानी कि उसकी कोई ना कोई दो डायमेंशंस होगी, यानी कि ऐसा समझ लीजिए कि एक स्क्वायर है, ठीक है, इस स्क्वायर के अंदर कोई मास है, ठीक है, और ये दो डायमेंशंस के अंदर है, और ये जो है मोशन के अंदर है, ठीक है, ये मोशन कर रहा है। अब हम लोग किस चीज का dimensionalformula निकाल रहे हैं, एनर्जी का निकाल रहे हैं, तो ये तो मैटर हो गया भाई, एम एल टू मिलके तो मैटर बना रहे दोनों के दोनों मिला के, और ये टी माइनस टू जब इसमें ऐड हुआ यानी कि वो मैटर वेलोसिटी है उसके पास, मतलब वो एक मोशन कर रहा है, बहुत तेज मोशन कर रहा है। अब आपको याद होगा आइंस्टाइन सर ने बताया था कि जो मैटर है वही एनर्जी होता है और जो एनर्जी है वही मैटर में कन्वर्ट होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस मैटर को जब आप स्पीड ऑफ लाइट की वेलोसिटी से जब आप इसको सफर तय कराओगे, यानी कि इसको भेजोगे, इतनी वेलोसिटी जब इसके पास होगी तो ये मैटर एनर्जी में चेंज हो जाएगा। यही तो बताता है E is equals to में एम सी स्क्वायर। अब E is equals to में एम सी स्क्वायर का जब आप लोग dimensionalformula निकालोगे तो कैसे निकालोगे, एम का तो एम होता है, सी क्या है, वेलोसिटी तो है, और वेलोसिटी क्या होता है भाई, लेंथ का टाइम के साथ आया हुआ चेंज, इसका स्क्वायर करना पड़ेगा क्योंकि एम सी स्क्वायर होता है, तो इसका भी dimensionalformula यही निकल के आएगा ना। तो यहाँ पर हमें ये जो ई का dimensionalformula है, यानी कि एनर्जी का dimensionalformula है, ये हमें ये बताता है कि जब भी कोई मैटर बहुत तेज वेलोसिटी से, द स्पीड ऑफ लाइट से जब, अ, गति करता है, मोशन करता है, तब वो एनर्जी में चेंज हो जाता है। तो ये dimensionalformula E is equals to में एम सी स्क्वायर को क्या कर रहा है, प्रूव कर रहा है।
अगर आप मेरी बात समझ पा रहे हो तो। ठीक है, ये वैसे E बराबर एम सी स्क्वायर आप आगे पढ़ोगे ये क्या होता है, अगर हो सकता है आप में से कुछ लोगों को पता हो, तो ये जो फॉर्मूला है इससे प्रूव हो जाता है dimensionalformula से। दोनों का dimensionalformula एक ही है, E इक्वल्स टू एम सी स्क्वायर और काइनेटिक एनर्जी का, दोनों ही मोशन से रिलेटेड है। भाई काइनेटिक एनर्जी का मतलब मोशन ही तो होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये चीज़ इससे हमें समझ में आई। तो ये चीज़ कैसे क्लियर हुई? डायमेंशंस की मदद से ही समझ में आई ना। तो डायमेंशंस हमें ये बताते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कि ये जो डायमेंशंस है ये यूज़ कहाँ होते हैं, या फिर dimensional analysis जिसको हम लोगों ने कहा है कि इसके एप्लीकेशंस हैं क्या-क्या। ठीक है, देखिए बहुत सारी चीज़ों में ये काम आते हैं, कई सारी साइंटिफिक रिसर्च के अंदर ये काम आते हैं। इसका सबसे पहला यूज़ है the homogeneity of dimensions in equation, या फिर होमोजेनिटी प्रिंसिपल। अब ये होमोजेनिटी प्रिंसिपल क्या है? देखिए इसके नाम से ही पता चल रहा है कि जब भी कोई फिजिकल इक्वेशन क्रिएट की जाती है तो उसका डायमेंशंस चेक करना ज़रूरी है। भाई फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। आप लोगों ने मोशन की एक इक्वेशन पढ़ी होगी जो कि आपके डिस्प्लेसमेंट के लिए थी, x is equals to में u t plus one by two a t square. यहाँ पे x जो था वो क्या था, डिस्प्लेसमेंट था, u जो है वो इनिशियल वेलोसिटी है, t time है, यहाँ पे a acceleration है। ठीक है, तो अब ये लिखी हुई है, तो यहाँ पर हमें क्या समझ में आ रहा है कि x displacement is equals to में ये है पूरा का पूरा जो भी रिलेशन निकला है। तो अब यहाँ पर हमें ये चेक करना है कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों की डायमेंशंस इक्वल है या नहीं है। तो आइए चेक करके देखते हैं। सिंपल है, ये जो हमारा डिस्प्लेसमेंट है x है, इसकी क्या डायमेंशन होगी? ऑब्वियसली बात है लेंथ ही होगी, क्योंकि जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो लेंथ के अंदर ही तो होता है। तो x is equals to में एल लिख सकते हैं ब्रैकेट के अंदर हम लोग। बात करें अगर राइट हैंड साइड की, तो राइट हैंड साइड में आपके पास है u t plus one by two a t square. U क्या है, वेलोसिटी, टी क्या है, मल्टीप्लाई बाय टाइम, उसके बाद इज इक्वल्स टू में यहाँ पर वन बाई टू एक बार के लिए हम लोग हटा देंगे क्योंकि वन बाई टू का कोई डायमेंशन नहीं होगा, हमें पता है ये न्यूमेरिक है, न्यूमेरिक वैल्यू है। अब यहाँ पर ए क्या है, वो है एक्सेलरेशन, और यहाँ पर टी क्या है, टाइम है। ठीक है, तो टाइम का स्क्वायर है। तो वेलोसिटी को लिखेंगे लेंथ अपॉन में टाइम मल्टीप्लाई बाय टाइम, ठीक है, और यहाँ पर प्लस में आएगा एक्सेलरेशन को हम लोग लिखेंगे वेलोसिटी अपॉन में टाइम मल्टीप्लाई बाय टाइम का स्क्वायर, या फिर लेंथ अपॉन में टाइम का स्क्वायर, क्योंकि हमें पता है जो वेलोसिटी होती है वो लेंथ अपॉन में टाइम होती है, तो टाइम से टाइम नीचे मल्टीप्लाई हुआ, multiply by time square. Time square से टाइम स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, ऊपर टाइम से टाइम कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इसका भी वैल्यू एल निकल के आया, इसका भी एल और इसका भी एल। ठीक है, यानी कि एक्स का भी एल है, यू टी का भी एल है और one by two a t square का भी एल है। तो यहाँ से आप लोग कह सकते हो कि ये जो इक्वेशन है x is equals to में u t plus one by two a t square, ये डायमेंशनली करेक्ट है।
ठीक है, अब देखिए इस इक्वेशन को आप लोग लिख सकते हैं x is equals to में u t plus a t square dimensionally अगर सोच के देखें, क्योंकि हम लोगों ने क्या किया था, ये जो वन बाई टू था इसका तो कोई डायमेंशन होता ही नहीं है, तो डायमेंशन के लिए हटा दिया था इसको, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, मतलब ये जो इक्वेशन है x is equals to में u t plus a t square, ये डायमेंशनली करेक्ट है लेकिन न्यूमेरिकली रॉन्ग हो सकती है, क्योंकि वन बाई टू की जरूरत पड़ती है, हमें पता है वन बाई टू का इसके अंदर रोल है, लेकिन डायमेंशनली कोई रोल नहीं है। इसलिए जब भी फिजिक्स के अंदर कोई नई इक्वेशन बनती है तो उसका डायमेंशनली चेक होना जरूरी है। याद रखिए कि हो सकता है कि कोई इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट हो और आगे भी करेक्ट हो, ठीक है, लेकिन अगर कोई इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट नहीं है तो वो आगे भी करेक्ट नहीं हो सकती, उसका डायमेंशनली करेक्ट होना ज़रूरी है। जो भी नई इक्वेशंस फिजिक्स के अंदर बनाई जा रही हैं आज की तारीख में, उनका डायमेंशनली प्रूव होना बहुत ज़रूरी है, सही होना बहुत ज़रूरी है, वरना वो गलत हो जाएंगी। और दूसरी चीज़ हमें क्या समझ में आई कि ये होमोजेनिटी दिखा रही है, मतलब इधर भी एल और इधर भी एल, मतलब दोनों के दोनों साइड्स हैं आपके जो इक्वेशन के, ये होमोजेनियस है, दोनों बराबर हैं, एक जैसे हैं। मतलब लेफ्ट साइड भी लेंथ को नापना चाहता है और राइट साइड भी लेंथ को ही नापना चाहता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर इसका मैं एक एग्जांपल ले लूँ होमोजेनिटी प्रिंसिपल का, कि अगर आपके पास मान लीजिए कि एक फॉर्मूला है टी इज इक्वल्स टू में टू पाई, यहाँ पे अंडर रूट में एम अपॉन में एफ अपॉन में एक्स, ठीक है, ये एक फॉर्मूला है, हमें नहीं पता किस चीज़ का फॉर्मूला है और मुझे चेक करना है क्या ये डायमेंशनली करेक्ट है, तो मैं कैसे करूंगा। बहुत सिंपल है। देखिए लेफ्ट हैंड साइड की अगर बात की जाए तो टी से तो साफ दिखाई दे रहा है कि ये जो है ये टी को नापना चाहता है, यानी कि टाइम को नापना चाहता है, ठीक है। और ये राइट हैंड साइड इसको चेक करते हैं, देखिए टू जो है और पाई जो है दोनों क्या है, दोनों आपकी न्यूमेरिक वैल्यू है, तो इनका कोई डायमेंशन नहीं होगा, तो एक बार के लिए इनको नेग्लेक्ट कर देते हैं। अंडर रूट में एम का तो एम होगा ही, अपॉन में एफ का क्या था हम लोगों ने अभी किया था M L T minus two या फिर टी की पावर माइनस टू अपॉन में एक्स का क्या होगा, एल होगा, ऑब्वियस सी बात है। एल से एल कैंसिल आउट हो जाएगा, एम से एम कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे टी ऊपर आ जाएगा। अब टी की पावर माइनस टू है, ऊपर आते ही प्लस हो जाएगी, तो टी की पावर टू हो गई, टी की पावर टू का अंडर रूट, अंडर रूट से बाहर आएगा तो टी निकल के आ जाएगा, ठीक है। यानी कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों के दोनों टी को कैलकुलेट करना चाहते हैं, मतलब ये जो फॉर्मूला है ये डायमेंशनली करेक्ट है। अब मुझे ये नहीं पता कि ये आगे सही है कि नहीं, न्यूमेरिकली सही है कि नहीं, लेकिन ये डायमेंशनली तो करेक्ट है, यानी कि इसके आगे बढ़ने के चांस है। तो इस तरीके से अगर आपको कभी लगे कि आप कोई नया रिलेशन या नई इक्वेशन बना रहे हो तो चेक कर लेना कि वो डायमेंशनली करेक्ट है कि नहीं है, तो आपको ये चीज़ समझ में आ जाती है।
दूसरे अगर यूज़ की मैं बात करूं तो दूसरा यूज़ बहुत इंटरेस्टिंग है, वो है कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स। अब ये कैसे यूज़ होता है? देखिए क्या होता है कि हम लोग जानते हैं कि यूनिट्स के भी टाइप होते हैं। देखिए हम लोगों ने एसआई तो सेट कर दिया, एसआई यूनिट टेबल तो सेट करी हुई है, लेकिन एक ही यूनिट की कुछ को यूनिट्स भी होती हैं। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि मैं एक किलो आटा लेके आया हूँ और कोई दूसरा कहे कि मैं तो हज़ार ग्राम लेके आया हूँ, तो दोनों की बात तो सही है, लेकिन मैंने किलो में बताया, उसने ग्राम में बताया। मैं एक्यूरेट हो सकता हूँ लेकिन वो प्रिसाइज है। वो बोल सकता है कि तूने मेरे को एक किलो आटा नहीं दिया, मतलब एक हज़ार ग्राम आटा नहीं दिया, नौ सौ पचानवे ग्राम दिया है, तो वो प्रिसाइज है। ये चीज़ हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो को यूनिट्स भी होती है, तो वहाँ पर भी इस डायमेंशंस का बड़ा यूज़ है। कैसे है, आइए समझते हैं हम लोग। देखिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। जब आप लोग एसआई यूनिट का यूज़ करोगे, यानी कि एसआई यूनिट में किलोग्राम, लेंथ और एल यानी कि मीटर जिसको हम लोग कहते हैं सेकंड, इनका यूज़ होता है, तो प्रेशर का जो यूनिट होगा वो एक पास्कल होगा। जब एसआई यूनिट का यूज़ किया जाता है तो प्रेशर को एक पास्कल के रूप में हम लोग कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए कि अब मैं क्या करता हूँ कि मीटर को बदल देता हूँ सेंटीमीटर में और किलोग्राम को बदल देता हूँ ग्राम में, और जो टाइम है वो सेकंड का सेकंड रखता हूँ मैं, जिसको हम लोग सीजीएस पद्धति भी कहते हैं। सीजीएस प्रणाली है, सीजीएस कैटेगरी, मतलब अलग-अलग कैटेगरीज होती हैं, एसआई होती है, सीजीएस है, एफपीएस है, तो ये सीजीएस का यूज़ कर रहे हैं हम लोग। तो सीजीएस सिस्टम का यूज़ करने की वजह से इस बार ये पास्कल जो है बदल जाएगा। क्यों? क्योंकि पहले हम लोग केजी का यूज़ कर रहे थे और आपका मीटर का यूज़ कर रहे थे तो पास्कल आ रहा था। अब हम लोग सेंटीमीटर का यूज़ करेंगे और हम ग्राम का यूज़ करेंगे तो पास्कल नहीं होना चाहिए, कुछ और होना चाहिए। मान लेते हैं कि उसको हम लोग एक सीजीएस प्रेशर कह लेते हैं। भाई मेरे कहने का मतलब है जब आप लोग एसआई यूनिट का यूज़ करोगे तो प्रेशर का यूनिट एक पास्कल लिखोगे, जब सीजीएस का यूज़ करोगे तो प्रेशर का यूनिट एक सीजीएस प्रेशर लिखोगे। तो अब हमें ये देखना है कि how many CGS pressure is equals to one pascal, है ना। तो हमें ये देखना है कि एक पास्कल के अंदर कितने सीजीएस प्रेशर आएंगे। ऑब्वियस सी बात है सीजीएस कम ही होंगे, मतलब क्योंकि हम लोग पहले केजी का यूज़ कर रहे थे, अब ग्राम का यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए हमें पता है कि जो प्रेशर होता है उसको हम लोग लिखते हैं फोर्स अपॉन में एरिया, मतलब एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर लगने वाले फोर्स को प्रेशर कहा जाता है, ठीक है। अब फोर्स जो है उसका क्या होता है, जो dimensionalformula क्या होता है, वो होता है एम एल टी की पावर माइनस टू, और एरिया का क्या होगा, एल की पावर टू। तो इसको सॉल्व करोगे तो निकलेगा एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू। क्यों? क्योंकि जो एल की पावर टू है ये ऊपर आ जाता है, ठीक है। अब हमें पता है कि जो एक पास्कल का जो यूनिट है वो होता है एक के जी मल्टीप्लाई बाय एक मीटर की power minus one multiply by एक सेकेंड की पावर माइनस टू, ये यूनिट है, ठीक है। तो अब एक के जी की जगह लिख दीजिए एक ग्राम, मीटर की जगह लिख दीजिए सेंटीमीटर और सेकंड की जगह लिख दिया हम लोगों ने सेकंड ही है, ऑब्वियसली बात है सेकंड की जगह सेकंड ही रहेगी। दोनों को आप लोग डिवाइड कर दीजिए। भाई हमें देखना है ना कि एक पास्कल में कितने सीजीएस हैं, तो डिवाइड कर देंगे तो एक पास्कल अपॉन में एक सीजीएस प्रेशर, तो एक केजी अपॉन में वन ग्राम, एक मीटर अपॉन में वन सेंटीमीटर, एक सेकेंड अपॉन में एक सेकेंड। सेकेंड से सेकेंड तो कैंसिल आउट हो जाएगा। जब आप लोग एक केजी को एक ग्राम से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, टेन की पावर थ्री आएगा, पता है ये बात हमें। और एक मीटर को जब एक सेंटीमीटर से करोगे तो टेन की पावर टू आएगा। क्यों? क्योंकि एक मीटर के अंदर सौ सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है, इसकी पावर माइनस वन। इसको सॉल्व करोगे यानी कि टेन की पावर थ्री है, ये माइनस वन है तो ये नीचे चला जाएगा अपॉन में टेन की पावर टू, इससे कैंसिल आउट होगा तो टेन निकलेगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि एक पास्कल प्रेशर का मतलब होता है दस सीजीएस प्रेशर। कुछ आई बात समझ में मैंने क्या कहा? भाई हम लोगों ने क्या किया, पहले एसआई यूनिट में प्रेशर का यूनिट पास्कल था, फिर उस यूनिट को एसआई से बदल के सीजीएस कर दिया, जहां पर हम लोगों ने केजी की जगह ग्राम यूज किया, मीटर की जगह सेंटीमीटर यूज किया, ठीक है। फिर हम लोगों ने क्या किया, हम लोग ये जानना चाहते हैं कि एक पास्कल के अंदर कितने सीजीएस प्रेशर होंगे, तो हम लोगों ने दोनों का निकाल के डिवाइड कर दिया। तो इस तरीके से कन्वर्जन ऑफ यूनिट को समझाने के लिए भी हम लोगों ने किस चीज़ का यूज किया, dimensionalformula का यूज किया। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे हम लोग यूनिट का कन्वर्जन करते हैं। कभी-कभी हम लोग कहते हैं कि इतना यूनिट लो तो एक ऐसा यूनिट बनेगा, ठीक है, माइक्रो कूलम इतने लोगे तो एक कूलम बनेगा, हम लोग ऐसा कहते हैं ना। तो ये सब कुछ हम लोग dimensional analysis की मदद से पता लगा सकते हैं कि कितने में कितना बनेगा, ठीक है। सो आई होप ये दो यूजेस आपको समझ में आए होंगे और डायमेंशंस आपके दिमाग में बैठी होंगी कि भाई डायमेंशंस का मतलब क्या होता है, ठीक है। अक्सर क्या होता है, बच्चे इसको पढ़ने से थोड़ा सा कतराते हैं, उन्हें लगता है कि बहुत सारे डायमेंशनल फॉर्मूलाज याद करने पड़ेंगे, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको फॉर्मूलाज पता होने चाहिए। फॉर्मूलाज भी तब पता होंगे जब आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे। जैसे बात करें प्रेशर की, अब प्रेशर जो है कैसे बनेगा, एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर अगर मैं बहुत सारा फोर्स लगा दूंगा तो प्रेशर बन गया उसके अंदर, ऑब्वियस सी बात है, ऐसा ही तो होगा ना। तो ये जो है फिजिकल सिग्निफिकेंस की अंडरस्टैंडिंग रखना जरूरी है। सो आई होप आपको ये दो यूजेस समझ में आए होंगे, dimensional analysis के लिए एप्लीकेशंस, प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी समझ में आया होगा, डायमेंशंस क्या होते हैं, कितने होते हैं, कैसे काम करते हैं, ये समझ में आया होगा। इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसके एक और यूज़ के बारे में पढ़ेंगे जो कि है deducing relation among the physical quantities. मतलब कुछ फिजिकल क्वांटिटीज़ के बीच में आप रिलेशन भी निकाल सकते हो with the help of dimensions. कैसे निकालेंगे हम लोगों को उस लेक्चर में पता चलेगा। बहुत अच्छा यूज़ है, उसकी मदद से आप लोग अपनी तरफ से भी चाहें तो कुछ रिलेशन निकाल सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम लोग पढ़ेंगे the limitations of dimensional method.
मतलब इन dimensionalformula के जो मेथड हैं इनकी कुछ लिमिटेशंस भी हैं, कहाँ आकर के ये थोड़े से कमज़ोर पड़ जाते हैं, कहाँ हमें थोड़ी सी एक्स्ट्रा चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, वो चीज़ हमें समझ में आएगी। सो यहाँ पे आई होप आपको समझ में आया होगा कि डायमेंशंस क्या होते हैं, क्या इनका यूज़ है। इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेरी रहती है, कोई क्वेश्चन रहता है या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है, तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन के ज़रिए बताइए। और साथ ही साथ मैं कहूँगा कि प्रैक्टिस करते रहिए। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you in the next.